नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। DDNews देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ कृतिका। और इसी बीच सीधा रुख करते हैं इस वक्त दिल्ली भाजपा मुख्यालय का, जहां पर शहजाद पूनावाला क्या कुछ कह रहे हैं सुनते हैं।
अंदर आ चुकी है वो आपको दिखाई देगा। एक पीआईएल कुछ हफ्ते पहले दिल्ली हाईकोर्ट के सामने आई, जिसमें कि लाखों बच्चों के भविष्य से जुड़ी हुई बातें थी। दिल्ली के अंदर लाखों ऐसे बच्चे हैं जिनको टिन के क्लासरूम में बैठना पड़ता है, टिन के बिल्डिंग में बैठना पड़ता है। हजारों ऐसे बच्चे हैं जिनको text book, writing material, black board, desk, ऐसी कोई बेसिक सुविधा भी प्राप्त नहीं है उन स्कूलों में। और ये सब स्कूल जो है ये अरविंद केजरीवाल और उनकी सरकार की जिम्मेदारी के तहत आते हैं। ऐसे लाखों बच्चों की चिंता करते हुए एक पीआईएल जब दिल्ली हाईकोर्ट में जाती है और दिल्ली हाईकोर्ट लगातार दिल्ली सरकार से पूछती है कि इन बच्चों के बारे में आप क्या कर रहे हैं, इनको बेसिक सुविधाएं जो इनका अधिकार है, जो इनको आपने प्रॉमिस किया था, जो संविधान इनको प्रॉमिस करता है, वो उनको क्यों नहीं मिल रहा, तो उस पर कुछ नहीं करते हैं। और आज दिल्ली हाईकोर्ट की तरफ से जो फाइंडिंग्स और बातें सामने निकल कर आई हैं, मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं। सबसे पहले दिल्ली हाईकोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस वो कहते हैं, और ये अरविंद केजरीवाल और अरविंद केजरीवाल का प्रतिनिधित्व करने वाले वहां पर जो मंत्री सौरभ भारद्वाज और उनके वकील से कहते हैं, How much power can you appropriate to yourself? How interested is your client to get power? What is the point of all this power? This arrogance of power is at its highest. This person, मतलब केजरीवाल के विषय में बोल रहे हैं, this person is looking for more power and power, and you have placed your personal interest at the highest and not national interest. ये तब हुआ जब सौरभ भारद्वाज ने बताया कि ये बच्चों को हम इसलिए जो बेसिक बुनियादी सुविधाएं नहीं दे सकते क्योंकि मुख्यमंत्री जेल में है और मुख्यमंत्री जेल में होने की वजह से, कस्टडी में होने की वजह से हमारी सरकार इन बच्चों के लिए कोई निर्णय नहीं ले पा रही है। तब acting chief justice of high court ने कहा है कि आपने आपकी व्यक्तिगत महत्वाकांक्षा और हितों को देश के हित के ऊपर रखा है और आप कितना पावर, कितनी आपको सत्ता चाहिए, ये सत्ता।
तो भाजपा प्रवक्ता शहजाद पूनावाला को आप सुन रहे थे, जिस तरीके से दिल्ली के अंदर एक हाईकोर्ट में पीआईएल दाखिल की गई थी एमसीडी स्कूलों को लेकर के कि जो हजारों बच्चे हैं वो टीन शेड में बैठते हैं, उनके पास में किताबें नहीं हैं, पाठ्य पुस्तकें नहीं हैं पढ़ाई करने के लिए, उसको लेकर ये पीआईएल दाखिल की गई थी, जिस पर हाईकोर्ट ने तीखी टिप्पणी की और कहा कि जो दिल्ली सरकार है और मुख्यमंत्री हैं वो सिर्फ सत्ता में बने रहना चाहते हैं, उन्हें इन सब चीज़ों से कोई मतलब नहीं है। तीखी टिप्पणी हाईकोर्ट की तरफ से की गई। इसी के साथ फिलहाल रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए और ब्रेक के उस पार देखिए हमारा खास कार्यक्रम एक भारत श्रेष्ठ भारत।